तो गाईज कैसे हो उम्मीद है आप सब अच्छे होगे आज मैं बनाने वाली हूँ शामी टिकिया इंग्रीडियेंट्स आपको इसक्रीम पर दिखाई दे रहे होंगे अब हम पास इस्ट्रैप की तरफ चलते हैं यह मैंने कुकर लिया है यह पास तक्रीबन आधा किलो कीमा ह अच्छे से वाश कर लिया था और तक्रीबन ये देड़ सू ग्राम दाल है मैंने इसको एक घंटे के लिए पानी में डाल कर रख दी थी दो तेज पते हैं मैंने इसको अच्छे से दोलिया था वह एड़् कर रहे हूं इसमें 10 ते बारा लहसुन की कलिया है यह इसमें आध नारीयल का पुराधा है आधर टेविली स्पून एक स्पून ये तोफ पाउडर है ये साबित मसाले हैं इसको खलर में डालूहीं ये एक टेविली स्पून जीरा है ये छोटा सपीज जायफल का है एक बड़ी एलाइची तीन छोटी एलाइची आठ से दस काली मिर्च, पांच लॉंग, ये छोटे-छोटे चार से पांच पीस दालचीनी के हैं, ये थोड़ी सी जावित्तरी है, और मैं हलके से इसको पांचा कोटना है, इसके बाद में इसमें आड़ करनी, मैंने गैस की फ्लैम हाई करकर, मुझे इसे ठकन लगाकर दो सी कीमा हमारा तयार हो रहा है, तब तक मैं इसके लिए चटनी बनाती हूँ, चटनी बनाने के लिए मैंने ये एक कटोडी तकरीवन धनिया है, ये पांच हरी मिर्च है, ये एक अद्रक का पीस है, इवन 10-15 कली लहसुम की, चमच जीरा है, अधा चमच दुना जीरा, दो चु के कोड़े ही करें, इसके बीस मैंने इमली इसको अच्छी सी भीगा दिया थे, इसमें आड़ करें, पाने आड़ करेंगे, अब इसे गिराइंड करेंगे, हमें इसका ठकन खोल रही हूँ, चटनी हमारी तक इवन बन चुकी है, बखाद अच्छी खुष्टू आ रही है, अब हम नेक्स स्टेप की तरफ चलते हैं, ये प्रेशर निकल चुका है, अब मैं इसके दाल गल चुकी है, अब तीमा भी अच्छी से गल चुका है, गैस की फ्लैम आउन कर देती हूँ, जो इसके अंदर थोड़ा पानी रह गया है, मैं इसको अच्छी से ड्राइ कर देती अब मुझे इस पीमे को पीसना है, मैं इसे सिल्वट्टे की मदब से पीसूँगी, अगर आप चाहें तो इसे गिराइंड भी कर सकते हैं, तीमा हमारत तेज चुका है, अब मैं इसमें एक बड़े साइस का ओनियन जो मैंने पहले से चॉप कर लिया था, आन से चार हरी मिर अब मैंने इसमें नमग डाला था, इसलिए पहले मैं इसको मिक्स करूंगी, इसको नमग पेस करूंगी, हमारा नमग बिल्कुल अच्छा है, बनाने के लिए इतना तीमा लूँगी, और पानी लगा कर तेली पर पानी लगा कर, इसको इसस्ताइज गोल्टिकिया बनाओए सारी शामी टिकें तयार हो चुकी है अब हम इसको पैन प्राई करेंगी मैंने यहाँ एक पैन रखा है पैन को मैंने हाइफ लैम पर गरम करने के लिए रखा है मैं इसमें थोड़ा सा ऑईल शामी करूंगी इस टिकियां सारी साइट से पलड़ देना है यह मुझे सारी ऐसे ही साइट से पलड़ देनी है प्रेंड आप इन कवाबों को बिर्यानी के साथ भी सर्व कर सकते हैं फिर जपाती के साथ गाइज यह शामी टिकियां तयार हो चुकी है आब हमें से शार्व करेंगी आए कर दो दो करेंगे आए यह इस टाहिए टिकियां तयार हो तेकियां तेकिये बहार से किस्नी क्रेस्पी आए अंदर से किस्नी सॉफ्ट है दोस्तों अगर यह यह थार अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा थैंक यू फॉर वचिंग इस वीडियो